बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम लोग FAST यूनिवर्सिटी के फ़ीस स्ट्रक्चर के हवाले से शेयर करेंगे। आपको पता चलेगा FAST यूनिवर्सिटी जो है वो मल्टीपल कोर्सेज ऑफर करती है, जिसमें BBA, BS accounting and finance, इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, सीएस के जो कंप्यूटर साइंस का प्रोग्राम है ये बहुत मशहूर है। इसी तरह civil engineering, electrical engineering, software engineering, ये तमाम कोर्सेज है जो कि ये FAST यूनिवर्सिटी ऑफर करती है। अब FAST यूनिवर्सिटी के फ़ीस स्ट्रक्चर के हवाले से बताते चले तो आप लोग ये देख सकते हैं एडमिशन फ़ी जो कि वन टाइम फ़ीस होती है और आप लोगों को ये एडमिशन के टाइम पे पे करनी होती है। ये ट्वेंटी थाउजेंड रखी गई है और ये आपको as at time of admission और आपको ये नॉन रिफंडेबल फीस होती है और आपको एक दफ़ा आप लोग पे करते तो आपको ये रिफंड नहीं की जाती, ठीक है। तो ये ट्वेंटी थाउजेंड है। nust के केस में देखा जाए तो वो पैंतीस हज़ार रुपये लेते हैं, तो FAST यूनिवर्सिटी जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड ले रही है। सिक्योरिटी डिपॉजिट की बात की जाए तो ये आपका रिफंडेबल होता है और जब आप लोग अपना एडमिशन कैंसिल करेंगे या आप लोगों की डिग्री कंप्लीट हो जाएगी तो आपको ये वापस कर दिया जाता है। ये ट्वेंटी थाउजेंड आपको एज ए सिक्योरिटी के तौर पे डिपॉजिट करना होता है। इसके अलावा इसके बाद अगर हम लोग ट्यूशन फी की बात करें तो आप लोग ये देख सकते हैं कि आपको हर सेमेस्टर से पहले जो है एडवांस में पे करनी होती है और इसके अलावा ये चेंजिंग भी होती रहती है, ठीक है। ये नहीं है कि आपका जो है अगले साल ये मतलब कि यही रहेगी, बल्कि ये विद टाइम हर साल का अपनी जो है वो होती है और इस साल के लिए जो है वो आठ हज़ार पाँच सौ रखी गई है एक सेमेस्टर के। अगर आप लोग देख सकते हैं पर क्रेडिट और की फीस बताई गई है। अब आपको पता चले कि यूनिवर्सिटी के अंदर जिन स्टूडेंट्स को अभी मालूम नहीं होगा कि ऑलमोस्ट पहले सेमेस्टर के अंदर आपके पंद्रह या सोलह क्रेडिट और के कोर्सेज होते हैं। इसके अलावा आपके जो बाकी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी बाकी भी देखा जाए सेमेस्टर्स के अंदर एवरेज जो है आपका सोलह या पंद्रह जो है क्रेडिट क्रेडिट आवर्स होते हैं। तो आप लोगों ने इस तरह कैलकुलेट करना है कि आप लोग फॉर एग्जांपल आठ हज़ार पाँच सौ को मल्टीप्लाई कर देंगे पंद्रह से, तो आप लोग ये देख तो आप लोग ये देख सकते हैं कि तकरीबन फीस बन रही है एक लाख सत्ताईस हज़ार। तो मतलब कि तकरीबन आप लोग जो है अगर इसमें ये देखें तो आपको एक सेमेस्टर की तकरीबन एक लाख तीस हज़ार रुपये ये इस तरह करके आपको बनेंगे। और अगर वो चालीस हज़ार रुपये आप लोग एडमिशन फ़ी और सिक्योरिटी फ़ी के भी मिला ले तो तकरीबन आपको जो है पहले सेमेस्टर में जो आप लोगों ने पे करना है वो एक लाख अस्सी हज़ार के करीब करीब आप लोगों को जो है, या एक लाख साठ हज़ार, मतलब कि साठ हज़ार सत्तर हज़ार में एक लाख सत्तर हज़ार आप लोग लगा ले तो इतना आपको पहले सेमेस्टर में पे करना होगा। और हर सेमेस्टर में जो है आपको तकरीबन एक लाख बीस हज़ार रुपये जो है वो जमा कराना होगा। इसके अलावा स्टूडेंट एक्टिविटी फंड जो है वो दो हज़ार रुपये है और ये को करिकुलर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के लिए जो है वो आपसे लिया जाएगा। और इसमें जो है ये आप लोग देख सकते हैं कि पर सेमेस्टर की फीस है, हर सेमेस्टर आपको दो हज़ार रुपये ये भी पे करना होगा, ठीक है। इसके अलावा आप लोग अगर ट्रांसक्रिप्ट फी लेना चाह रहे हैं तो वो दे, वो देख सकते हैं कि टू हंड्रेड फीस है। इसके अलावा कैंपस ट्रांसफ़र फी फाइव थाउजेंड है।
कैंपस ट्रांसफ़र फ़ी वो है कि फॉर एग्जांपल आप लोग इस्लामाबाद से लाहौर में ट्रांसफ़र करना चाह रही है, कहीं और करना चाह रहे हैं, तो उसकी फ़ीस पाँच हज़ार रुपये है। डिग्री कलेक्शन फ़ी ठीक है, ये आप लोगों को जो है जब आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाएगी उसके लिए टू थाउजेंड रुपीज़ और सेमेस्टर फ्रीज करने की फ़ीस जो है वो टेन थाउजेंड है, ठीक है। और ये जो फीस है ये नॉन रिफंडेबल है। इसके अलावा अगर आप लोग देख सकते हैं लेट पेमेंट जो है फ़ाइन, वो आप लोग ये देख सकते हैं कि ये किस तरीके से जो है वो इंक्रीज होगा। एक अच्छा कि FAST यूनिवर्सिटी की रिफंड पॉलिसी के हवाले से बताते चले तो इनके एडमिशन फी जो कि ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ है वो नॉन रिफंडेबल है। सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो रिफंडेबल है, या आप लोग जब अपना एडमिशन ख़त्म करते हैं या completion of degree. Tuition fee जो है वो भी रिफंडेबल है, लेकिन वो कुछ बेसिस के ऊपर, ठीक है। अगर आप लोग की क्लासेस स्टार्ट हो जाती है और आपकी सात दिन के अंदर अंदर आप लोग जो है फुल रिफंड ले सकते हैं, जो कि आपकी ट्यूशन फी होगी जो एक लाख बीस हज़ार रुपये या एक लाख तीस हज़ार रुपये होगी। और आप लोग जो है अगर आठवें से पंद्रहवें दिन के दरमियान लेके तो आपको फिफ्टी परसेंट रिफंड किया जाएगा और सोलहवें सोलहवें दिन के बाद आपको कोई भी रिफंड नहीं होगा, ठीक है। और इसमें जो डेज काउंट हो गए वो आपके वर्किंग और हॉलीडेज दोनों काउंट हो गए, ठीक है। अगर आप लोगों को सात दिन है तो आपका हफ्ता इतवार भी काउंट होगा, ठीक है। इसके अलावा आप लोग जो है किस तरीके से पे कर सकते हैं वो आप लोगों को यहाँ पे मेथड बता दिया है। ओवरऑल आप लोग ये देख सकते हैं जो FAST यूनिवर्सिटी का अगर आप लोग बीबीए या आप लोग इंजीनियरिंग करना चाह रहे हैं या सीएस करना चाह रहे हैं, ये एमबीए और एमएस के लिए भी तकरीबन सेम ही क्रेडिट आवर की फीस है, लेकिन अगर आप लोग सिंपल बीबीए और बीएस के क्रेडिट आवर्स के हवाले से पता चले तो तकरीबन आप लोगों को मल्टीप्लाई करना होगा पंद्रह से या सोलह से, तो उस लिहाज से आप लोग देख सकते हैं कि आठ हज़ार पाँच सौ को मल्टीप्लाई किया पंद्रह से तो तकरीबन एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये बने हैं, जो कि आपकी एक एवरेज एक सेमेस्टर की फीस होगी, ठीक है। इसके अलावा प्रिपरेशन के लिए आप लोग हमारा MCQs bank PakLearningSpot dot com के ऊपर जाकर फ्री ऑफ कॉस्ट हासिल कर सकते हैं, जिसमें आपको Entry Test की जो है वो आपको एमसीक्यूज मिल जाएंगे, पास पेपर्स मिल जाएंगे और मॉक टेस्ट मिल जाएंगे, जिसमें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो तमाम चीज़ें आपको जो है मिल जाएगी। आप लोग उससे जाके प्रिपरेशन करें। उम्मीद है कि आपको ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और फर्दर अपडेट्स के लिए भी आप लोग हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।